Hello friends, this is Sonali Ahuja. Welcome to our channel Only Civil Service. As you know friends, हमने हमारे jail prahari के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट की थी, जिसके 20 क्वेश्चंस हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किए थे science पोर्शन के। आप जानते हैं jail prahari में 20 मार्क्स का science आता है, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बोटनी, जूलॉजी सबके मिक्स्ड क्वेश्चंस होते हैं। उन्हीं अनादर 20 क्वेश्चंस को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आपसे पूछे गए हैं। उनके हम ऑप्शंस इस तरीके से देखेंगे कि आगे आने वाले भी एग्जाम्स में आपको एक नॉलेज हो जाए कि किस तरीके के क्वेश्चन science पोर्शन से पूछे जाते हैं और आगे किस तरीके के पूछे जा सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है, under which of the following condition is a person most likely to fall sick. निम्नलिखित में से किस स्थिति में एक व्यक्ति के बीमार पड़ने की संभावना अधिक है? यहाँ आपको चार कंडीशंस दी हुई हैं, जिसमें से आपसे पूछा है कि एक व्यक्ति के बीमार पड़ने की संभावना सबसे ज़्यादा कौन सी कंडीशन में होती है। तो फर्स्ट कंडीशन है when she has recovered from malaria and is taking care of someone suffering from chicken pox. जब वह मलेरिया से ठीक हो गई हो और चेचक से पीड़ित किसी व्यक्ति की देखभाल कर रही हो। सेकेंड है when she is recovering from malaria, जब वे मलेरिया से ठीक हो रही हो। Third, when she is at home having a healthy diet, जब वे घर पर स्वस्थ आहार लेती हो। And fourth one is when she is on a 4 day fast after recovering from malaria and is taking care of someone suffering from chicken pox, जब वह मलेरिया से ठीक होने के बाद 4 दिन के उपवास पर हो और चेचक से पीड़ित किसी व्यक्ति की देखभाल कर रही हो। सो फ्रेंड्स, इन चार ऑप्शन में से हमें ध्यान उस ऑप्शन को चूज करना है जिसमें सबसे ज़्यादा संभावना है उसके बीमार होने की। तो थर्ड ऑप्शन में तो आप देख सकते हैं लिखा है जब वे घर पर स्वस्थ आहार लेती हो, तो इस कंडीशन में तो संभावना बनती ही नहीं है बीमार होने की। सबसे ज़्यादा संभावना कब है? जब वे मलेरिया से ठीक हुई है अभी अभी, 4 दिन का अब उसने उपवास भी किया है और चेचक से पीड़ित किसी व्यक्ति की देखभाल कर रही है, मतलब वो 4 डे फास्ट पे भी है, अभी रिकवर हुई है मलेरिया से, and taking care of someone suffering from chicken pox. तो फोर्थ हमारा राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा to which phylum do the following features apply. आपको यहाँ पे तीन फीचर्स दिए हैं, तीन विशेषताएं दी हुई हैं, आपको बताना है कि तीन विशेषताएं इन चारों में से किस संघ की हैं। तो first one is the body of the organism is dorsoventrally flattened, the organism is triploblastic and bilaterally symmetrical, most of them are parasites. जीव का शरीर पृष्ठीय रूप से चपटा होता है, जीव ट्रिप्लोब्लास्टिक और द्विपक्षीय रूप से सममित होता है, उनमें से ज़्यादातर परजीवी होते हैं। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस दिए हैं, एनालिड, प्लेटीहेल्मिन्थेस, नेमाटोडा, अर्थोपोडा। तो यहाँ आप जानते हैं फ्रेंड्स, उसमें वो लिखा है जीव का शरीर चपटा होता है या फ्लैटेंड, ऑर्गेनिज्म होते हैं। तो फ्लैट ऑर्गेनिज्म आप जानते हैं किसमें आपको देखने को मिलते हैं, प्लेटी एलमिन्थिस। प्लेटी एलमिन्थिस ऐसा फाइलम है जिसमें पाए जाने वाले सभी जीव, ऑल ऑर्गेनिज्म कैसे होंगे, फ्लैटेंड होते हैं, चपटे होते हैं और इनके अंदर ट्रिप्लोब्लास्टिक यानी इनकी जो बॉडी कैविटीज हैं सभी थ्री लेयर्स से मिलकर बनी हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होती हैं। अब हम थर्ड बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, if heat falls off an on an object then, जब किसी वस्तु पर ऊष्मा पड़ती है तो चार ऑप्शन आपको दिए हैं, केवल पूरी ऊष्मा परावर्तित होती है, the whole heat is reflected only, केवल पूरी ऊष्मा अवशोषित होती है, the whole heat is absorbed only, केवल पूरी ऊष्मा प्रसारित होती है, the whole heat is transmitted only, ऊष्मा अवशोषित, परावर्तित और प्रसारित हो सकती है, the heat may be absorbed, reflected and transmitted. तो अगर कोई एक ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर हीट आ रही है, है ना, हीट फॉल कर रही है या फिर किसी पे ऊष्मा पड़ रही है किसी वस्तु पर, तो आप देखेंगे तीनों ही कंडीशन हो सकती है, ऊष्मा अवशोषित भी हो सकती है, परावर्तित भी हो सकती है, प्रसारित भी, यानी हीट एब्जॉर्ब्ड भी कर सकता है जो भी ऑब्जेक्ट है, रिफ्लेक्ट भी कर सकता है एंड ट्रांसमिटेड भी कर सकता है। तो fourth one is the right answer. तो इसका राइट आंसर होगा fourth, the heat may be absorbed, reflected and transmitted. Next question है, the noise pollution causes, ध्वनि प्रदूषण का कारण है। ध्वनि प्रदूषण का इन चार आपको ऑप्शन दिए हैं कि ध्वनि प्रदूषण की वजह से, नॉइज पॉल्यूशन की वजह से क्या होता है, cancer, hypertension, high very high fever, diabetes. Cancer, अति तनाव, बहुत तेज बुखार और मधुमेह। तो इनमें से कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जो नॉइज पॉल्यूशन की, ध्वनि प्रदूषण की वजह से होती है? तो वो होता है अति तनाव, हाइपरटेंशन। अगर आप किसी ऐसी कंडीशन में रहते हैं जब बहुत ज़्यादा नॉइज पॉल्यूशन है, बहुत ज़्यादा नॉइज आपको देखने को मिलती है, तो आपको क्या होगा, हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम हो जाएगी नॉइज पॉल्यूशन की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the product is obtained in a neutralisation reaction is, एक निष्प्रभावीकरण प्रक्रिया से प्राप्त उत्पाद हैं। एसिड अम्ल, एसिड एंड सोल्ट अम्ल एवं लवण, सॉल्ट एवं वाटर लवण एवं जल, बेस एवं वाटर क्षार एवं जल। तो आप जानते हैं जो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, निष्प्रभावीकरण की प्रक्रिया है, उसमें क्या होता है, जो एसिड है वो बेस के साथ रिएक्शन करता है और क्या बनाता है, सॉल्ट प्लस वाटर बनाता है। वो क्या बना लेता है, सॉल्ट प्लस वाटर बना लेता है। यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि अगर एसिड की रिएक्शन बेस से कराई जाती है तो क्या बना लेता है, वो सॉल्ट प्लस वाटर बना लेता है। इसे ही कहा जाता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, निष्प्रभावीकरण की प्रक्रिया, जिसमें अम्ल क्षार के साथ मिलकर, अम्ल क्षार के साथ जब मिलता है, जब अम्ल और क्षार की रिएक्शन कराई जाती है, अभिक्रिया कराई जाती है, तो यहाँ पे लवण और जल बनता है, लवण और जल बन जाता है। इसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? निष्प्रभावीकरण या न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? लवण एवं जल, सॉल्ट एवं वाटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है the inner surface of a polished steel spoon act as a. पॉलिशदार steel के चम्मच की आंतरिक सतह इसकी तरह कार्य करती है। तो एक अगर पॉलिशदार चम्मच है तो यहाँ इसकी जो आंतरिक सतह है ये किसकी तरह कार्य करेगी? यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, अवतल दर्पण कॉन्केव मिरर, अवतल लेंस कॉन्केव लेंस, उत्तल दर्पण कॉन्वेक्स मिरर, समतल दर्पण प्लेन मिरर। तो यहाँ आप जानते हैं प्लेन मिरर तो आएगा नहीं, ना ही इसमें क्या पूछा गया है आपसे, लेंस पूछा गया है। आपको बताना है कि एक अगर चम्मच है पॉलिशदार तो उसकी जो आंतरिक सतह है ये किसकी तरह कार्य करेगी? ये कार्य करेगी अवतल दर्पण कॉन्केव मिरर की तरह। यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कर दो तरह के कर्व्ड मिरर होते हैं, एक होता है कॉन्केव, एक होता है कॉन्वेक्स, अवतल उत्तल। तो जो अवतल दर्पण है उसकी आंतरिक सतह जो इनर सरफेस है वो पॉलिश्ड होती है, और कॉन्केव मिरर की जो आउटर लेयर है, ये जो आउटर साइड होती है, बाहरी सतह होती है, वो क्या होती है? पॉलिश्ड होती है। तो ये आपको दोनों का डिफरेंस याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the correct chemical formula of calcium nitrate and potassium dichromate are respectively. Calcium nitrate और पोटेशियम डाइक्रोमेट के सही रासायनिक सूत्र क्या हैं? तो ये आपको चार सूत्र दे रखे हैं, इसमें से आपसे कैल्शियम नाइट्रेट और पोटेशियम डाइक्रोमेट का सूत्र आपको बताना है। तो कैल्शियम नाइट्रेट का सूत्र होता है C A N O three की whole twice, C A N O three whole twice. ये किसका फॉर्मूला है? कैल्शियम नाइट्रेट का। पोटेशियम डाइक्रोमेट का फॉर्मूला होता है K two C R two O seven, K two C R two O seven. ये किसका फॉर्मूला है? सूत्र है पोटेशियम डाइक्रोमेट का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा third, C A N O three of whole twice, K two C R two O seven. Next question की हम बात करते हैं, the separation of two immiscible liquid can be done based on the difference in their. दो अमिश्रणीय तरल पदार्थों का पृथक्करण उनके डैश में अंतर के आधार पर किया। अगर दो ऐसे लिक्विड हैं जिन्हें जो आपस में मिल नहीं सकते, जैसे अगर हम ले लें वाटर और ऑयल, जल और तेल, ये दो ऐसे त-, दोनों तरल अवस्था में, दोनों लिक्विड में है, लेकिन आपस में एक दूसरे के साथ मिक्स नहीं होते, इमिजिबल है एक दूसरे। तो अगर इनको हमें अलग करना है तो इनका अंतर किस आधार पर करेंगे हम? डेंसिटी घनत्व के आधार पर, वॉल्यूम आयतन के आधार पर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इंडाइसेस अपवर्तक सूचकांक के आधार पर, या फिर मासेस द्रव्यमान। तो इन दोनों का अंतर किया जाता है डेंसिटी, उनके घनत्व के आधार पर कि दोनों जो तरल पदार्थ हैं, जो लिक्विड्स हैं, उनको, उनकी क्या डेंसिटी है उस आधार पर उनको अलग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। Viruses are placed as marginal between living and non living things because they are. Virus को जीवित और आजीवित, जीवित और आजीवित चीजों के बीच सीमांत की तरह रखा जाता है। फ्रेंड्स, आप जानते होंगे वायरस जो होते हैं वो ना तो जीवित में लिए जाते हैं, ना लिविंग माना जाता है, और ना ही उनको नॉन लिविंग आजीवित माना जाता है। ना वो पूरी तरीके से एक कोशिका, पूरी तरह से एक सेल बने हैं, ना ही हम उन्हें कंप्लीट एक ऑर्गेनिज्म कह सकते हैं एक लिविंग, ना ही हम उसे बिल्कुल नॉन लिविंग कहा, कहा जा सकता है। क्यों नहीं कहा जा सकता, क्यों इसके बीच में रखा है? तो यहाँ आपको चार ऑप्शंस दिए हैं। स्वयं को द्विगुणित करने में सक्षम होते हैं, able to multiply on their own, like crystal inside the body of the host, पोषक होस्ट के शरीर के अंदर क्रिस्टल की तरह है, living only inside the body of the host, केवल पोषक होस्ट के शरीर के अंदर ही रहते हैं, या आदिम जीव होते हैं, प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म है। सो फ्रेंड्स, ये ऑर्गेनिज्म तो अभी बने ही नहीं होते हैं, इन्हें कंप्लीट हम ऑर्गेनिज्म मान नहीं सकते। इसमें you prokaryotic type of cell भी प्रेजेंट नहीं है, वो भी कंप्लीट अभी ये नहीं बन पाए हैं। पोषक होस्ट के शरीर के अंदर क्रिस्टल की तरह, तो पोषक होस्ट के शरीर के अंदर नहीं लेकिन बाहर, जहां भी जब भी नॉन लिविंग थिंग्स के ऊपर कोई वायरस है तो वो एक क्रिस्टल के रूप में होता है। तो यहाँ सही आंसर होगा केवल पोषक होस्ट शरीर के अंदर ही रहते हैं। ये सिर्फ जब किसी की बॉडी के अंदर इंटर करते हैं तभी क्या करते हैं, रेप्लिकेट करना शुरू करते हैं, मल्टीप्लाई होना शुरू करते हैं और एक लिविंग की तरह बिहेवियर करते हैं। लेकिन अगर ये बाहर हैं तो एक क्रिस्टल के रूप में रहते हैं, सिर्फ पोषक तत्व होस्ट के शरीर के अंदर जाकर ही क्या करते हैं, ये लिविंग की तरह काम करना शुरू करते हैं, इसलिए इन्हें लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। At 8:30 p.m. the odometer reading is 5845 kilometer. What will be the speed of the vehicle if the odometer reads 5890 at 9 p.m.? उनने बोला है कि शाम के साढ़े आठ बजे ओडोमीटर की रीडिंग 5845 किलोमीटर है। यदि ओडोमीटर रात 9 बजे 5890 रीड करता है तो वाहन की चाल क्या होगी, स्पीड क्या होगी? तो फ्रेंड्स आप जानते हैं स्पीड का फॉर्मूला कहता है speed is equals to distance upon time, चाल बराबर दूरी बटा समय, ये फॉर्मूला होता है। यहाँ पर आपको रीडिंग दी हुई है कि साढ़े आठ बजे ओडोमीटर की रीडिंग आई है 5845 किलोमीटर, और नौ बजे आई है फाइव एट नाइन ज़ीरो। तो हमें डिस्टेंस पता चल गया कि कितना चला है उसने, फोर्टी फाइव किलोमीटर, पैंतालीस किलोमीटर उसने डिस्टेंस कवर किया है। और कितने टाइम में, साढ़े आठ से नौ बजे के बीच में, यानी थर्टी मिनट्स में, तीस मिनट में उसने डिस्टेंस इतना टाइम लिया है। अब यहाँ पर आप फ्रेंड्स यूनिट देख सकते हैं कि सभी की यूनिट मात्रा किसमें दी है, किलोमीटर पर मिनट। तो आपको यहाँ मिनट को घंटे में बदलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपसे आंसर ही किलोमीटर पर मिनट में पूछा गया है। तो जैसे ही आप कट करते हैं आपका आंसर आ जाएगा one point five kilometre पर मिनट। ये हो गया इसका आंसर। हमने चाल ज्ञात कर ली, स्पीड निकाल ली डिस्टेंस अपॉन टाइम से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जाते हैं। Copper consist of two isotopes A and B whose atomic masses are 62.93, 64.93 AMU respectively. Copper के दो आइसोटॉप बताएं, समस्थानिक बताए हैं जिनका परमाणु द्रव्यमान आपको दिया गया है 62.93 और 64.93 AMU। तांबे का परमाणु द्रव्यमान atomic mass of copper is 63 point, और जो उसको उसका एवरेज है वो कितना दे रखा है 63.55 AMU। Calculate the percentage of isotope A and B. यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कॉपर का एक एवरेज एटॉमिक मास दिया हुआ है, तांबे का परमाणु द्रव्यमान दिया है 63.55, उसके दो आइसोटॉप, दो समस्थानिक का भी आपको एटॉमिक मास दे रखा है। अब आपसे पूछा है कि आपको दोनों का अलग अलग परसेंटेज, प्रतिशत निकाल के बताना है। तो फ्रेंड्स जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाए आइसोटॉप का कैलकुलेट करने के लिए परसेंटेज, तो आपको एक फॉर्मूला ध्यान रखना है, A equals to B X minus C one minus X. ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर A का वैल्यू होता है एवरेज एटॉमिक मास, मतलब जिस भी मेटल का आपसे पूछा गया है, जिस भी परमाणु का आपसे पूछा गया उसका एवरेज मास आप यहाँ रखेंगे। बी का मतलब होता है पहले आइसोटॉप, पहले समस्थानिक का परमाणु द्रव्यमान एटॉमिक मास, और सी का मतलब होता है दूसरे परमाणु का समस्थानिक या परमाणु द्रव्यमान, दूसरे आइसोटॉप का एटॉमिक मास। तो ये आप देख, यहाँ पे मैंने सॉल्व किया हुआ है आपके लिए। ये फॉर्मूला हमने लगाया A equals to B X plus C one minus X. ये फॉर्मूला आपको लगाना है, प्लस सी यहाँ पर आएगा। तो हमने यहाँ रखा है कि जो आपको एवरेज मास दिया हुआ था कॉपर का वो क्या है 63.55। फर्स्ट आइसोटॉप, पहले समस्थानिक का मास कितना दिया है द्रव्यमान 62.93, और दूसरे आइसोटॉप समस्थानिक का मास कितना दिया है 64.93।
ये हमने रखा, इसके बाद हमने इसको सॉल्व किया तो ये हो गया 62.93x प्लस 64.93 का वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो 64.93 प्लस माइनस माइनस आ जाएगा। फिर इसका x से मल्टीप्लाई करेंगे तो 64.93x। अब ये माइनस है, ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। जब x, x की वैल्यू को मैं माइनस करूंगी तो आंसर आएगा माइनस टू एक्स। आंसर क्या आया, माइनस टू एक्स। अब यहाँ पर जब मैं वैल्यू लेके आई तो 63.55 एंड 64.93 में से 64.93 को जब इक्वल टू के इधर साइड लाया जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड लाया जाएगा, तो पॉजिटिव किस में चेंज हो जाएगा, नेगेटिव में बदल जाएगा। इसको माइनस करने पर आंसर आएगा माइनस पॉइंट सिक्स टू। जब टू को इसके डिवाइड में लाऊंगी तो माइनस से माइनस कैंसिल और एक्स की वैल्यू निकलेगी 31%। मतलब हमारा एक परसेंटेज निकल गया है, एक आइसोटॉप का परसेंट क्या है 31। तो दूसरा निकालने के लिए 100 माइनस थर्टी वन सिक्सटी नाइन परसेंट। तो यहाँ आप देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन यहाँ पे मिलेंगे, 69 और 31 आपको किस ऑप्शन में देखने को मिल रहे हैं, तो ये फ्रेंड्स थर्ड में आपको देखने को मिल रहा है, एक ही वैल्यू दे रखी है 69% और बी की वैल्यू दे रखी है 31%। तो जब भी आपसे आइसोटॉप का परसेंटेज पूछा जाएगा तो आपको यही फॉर्मूला पुट करना है, A equals to B X plus C one minus X, ये फॉर्मूला आपको लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange the following organism in their decreasing power of regeneration. निम्नलिखित जीवों को उनके पुनर्जीवन की हासमान, पुनर्जनन की हासमान क्षमता में व्यवस्थित करें। यहाँ पर आपको फ्रेंड्स ऑप्शंस दे रखे हैं पांच, इनको आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में, घटते हुए क्रम में जमाना है कि किस में पावर ऑफ रीजनरेशन, पुनर्जनन की क्षमता कितनी होती है। और पावर ऑफ रीजनरेशन से मतलब है कि कुछ जीव आप जानते होंगे कि अपने अंगों को कट जाने के बाद फिर से पुनः उग जाते हैं, फिर से आ जाते हैं, न्यू वैसे के वैसे उनमें अंग आ जाते हैं। जैसे आप जानते हैं छिपकली की पूंछ अगर कट जाए तो वापस उग जाती है। तो हर उसमें अलग अलग पावर ऑफ रीजनरेशन होती है। तो यहाँ पे आपको पांच ऑप्शन दिए हैं, lizard, planaria, man, earthworm, eagle. छिपकली, प्लनेरिया, पुरुष, केचुआ, गरुड़। यहाँ पे आपको बताना है इन पांचों में से सबसे ज्यादा किसमें है, उससे कम किसमें, उसमें कम, डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमें इसे जमाना है। तो ये पांचों में से जिनके पास सबसे ज्यादा होती है रीजनरेशन की पावर वो होता है प्लनेरिया। प्लनेरिया के पास सबसे ज्यादा पावर ऑफ जिन, तो सबसे पहले नंबर पे आ जाएगा प्लनेरिया। उसके बाद दूसरे नंबर पे जिसके पास सबसे ज्यादा होती है वो होता है केचुआ, अर्थवॉर्म, तो इस यहाँ पर आ जाएगा अर्थवॉर्म। थर्ड नंबर पे होती है फ्रेंड्स लिजार्ड के पास, तो आ जाएगा उससे कम लिजार्ड। उसके बाद आ जाएगा ईगल और लास्ट आ जाएगा मैन। मानव में कुछ ही अंग, जैसे सिर्फ हमारे पास लिवर है जिसमें क्या होता है, पावर होती है रीजनरेशन करने की, तो इसका राइट ऑप्शन आ जाएगा हो जाएगा थर्ड। सबसे पहले planaria, earthworm, lizard, eagle, man. इस तरीके से हम इसे अरेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, an iron nail is dipped into a solution of copper sulphate for one hour. जब कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की एक कील को एक घंटे के लिए डुबाया जाता है, एक कॉपर सल्फेट का यहाँ पर एक बीकर में विलयन लिया गया है, इसके अंदर लोहे की एक कील को एक घंटे के लिए डुबा दिया गया है। अब चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन कौन से परिवर्तन इस एक्सपेरिमेंट में क्या होगा। सबसे पहला ही उपरोक्त तो सभी दिया है। नेक्स्ट है the colour of the solution changes from blue to green colour only, केवल विलयन का रंग नीले से हरे रंग में परिवर्तन हो जाएगा। The green colour is due to the formation of ferrous sulphate only, केवल फेरस सल्फेट के निर्माण के कारण हरे रंग हो जाएगा। A reddish brown layer of copper deposit in the nail only, केवल कील में तांबे की एक लाल भूरे रंग की परत निक्षेपित होगी। तो फ्रेंड्स यह तीनों ही चीज अगर हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं जिसमें बीकर में हमने कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन लिया हुआ है, C U S O four copper sulphate का सॉल्यूशन लिया और यहाँ पर एक कील रखी है लोहे की, तो फेरस सल्फेट ये आयरन सल्फेट के साथ कर सॉल्यूशन करके फेरस सल्फेट का भी निर्माण करेगा। ये जो विलयन का रंग है ये नीले से हरे में भी परिवर्तित हो जाएगा और इस कील के ऊपर एक लाल भूरे रंग की परत भी आपको देखने को मिलेगी। तो ये तीनों ही चीजें इस एक्सपेरिमेंट में देखने को मिलेगी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, what happen to the pressure when an aeroplane is moving fast. जब एक विमान तेजी से आगे बढ़ता है तो दाब के साथ क्या होता है? The pressure below and above the wing is the same, पंखों के नीचे और ऊपर का दाब समान होता है। The pressure above the wing is more than the pressure below the wing, पंख के ऊपर का दाब पंख के नीचे के दाब से अधिक होता है। The pressure below the wing is more than the pressure above the wing, पंख के नीचे का दाब पंख के ऊपर के दाब से अधिक होता है। The pressure above and below the wing increases. तो यहाँ पर फ्रेंड्स जब एक विमान, एक एयरप्लेन बहुत तेजी से जा रहा है तो क्या होगा, जो पंख के नीचे का दाब है, जो प्रेशर है बिलो the wing है, पंख के ऊपर के दाब से क्या हो जाएगा, अधिक होएगा। नीचे का दाब ऊपर के पंख के दाब से हमेशा अधिक होगा। तो राइट ऑप्शन होगा थर्ड। नेक्स्ट बात करते हैं, what happen when an electric cooler is switched on. क्या होता है अगर एक इलेक्ट्रिक कूलर को चालू किया जाता है? अगर एक इलेक्ट्रिक कूलर को चालू करते हैं तो the connecting wires are attached to each, संयोजी तार एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। The connective wires get cooled, संयोजी तार ठंडे हो जाते हैं। Heat is produced along the connective wire, संयोजी तारों के साथ ऊष्मा उत्पादित होती है। अब magnetic field is produced around the current carrying wires, वाहन तारों के आसपास एक चुंबकीय क्षेत्र। तो अगर इलेक्ट्रिक कूलर को हम चालू करते हैं तो एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है वायर्स के आसपास चारों तरफ, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, कूलर स्टार्ट होता है, तो वाहन तारों के आसपास एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, name the two cattle breed which are of the Indian origin. यहाँ पे चार आपको मवेशी फसलों के नस्लों के नाम दिए हैं, जिसमें से आप बताना है भारतीय मूल की इंडियन ओरिजिन वाली कौन सी है। Jersey, brown Swiss, Bos indicus, red Sindhi. तो यहाँ पर आप जानते हैं फ्रेंड्स कि बॉस इंडिकस गाय का, इंडियन गाय का नाम है बॉस इंडिकस, और हमारे यहाँ पाई जाने वाली कौन सी है, तो बॉस इंडिकस के साथ आपको ऑप्शन में एक ही दिख रही, दो दिख रही है, एक ब्राउन स्विस और रेड सिंधी। तो इंडिया पाई जाने वाली कौन सी है, रेड सिंधी। तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा बॉस इंडिकस और red Sindhi. Next option question की हम बात करते हैं, bile juice is stored in so friends next next question दिया है, the bile juice is stored is a, in a sac known as the gall bladder located near its origin of secretion. पित्तरस का स्रावण पित्ताशय नामक एक थैले में होता है जो उसके कहलाने वाले स्राव के अंग के पास स्थित होता है। तो आपको पता है कि जो हमारे बॉडी में गाल ब्लाडर प्रेजेंट है, गाल ब्लाडर एक पित्ताशय प्रेजेंट होता है जिसके अंदर से एक जूस, एक रस सीक्रेट होता है जिसका नाम क्या है, बाइल जूस। ये आपको बताना है कि कौन से ऑर्गन, कि कौन से अंग के पास से होता है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए, स्प्लीन प्लीहा, पेनक्रियास अग्नाशय, स्टमक अमाशय और लिवर यकृत। तो इसका सही ऑप्शन होगा गाल ब्लाडर किसके पास प्रेजेंट होता है, यकृत, लिवर के पास प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन की, different varieties of milk like full cream, skimmed etcetera are available in the market. The technique used for preparing skimmed milk is. दूध के विभिन्न प्रकार जैसे फुल क्रीम, मलाई रहित आदि बाजार में उपलब्ध हैं। मलाई रहित दूध तैयार करने के लिए उपयोग की जाने वाली तकनीक है। तो इसमें से दूध को मलाई बनाने के लिए, क्रीम बनाने के लिए जिस तकनीक का उपयोग किया जाता है वो है अपकेंद्रीकरण, सेंट्रीफ्यूगेशन। सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है दूध रहित, मलाई रहित दूध बनाने के लिए या फिर फुल क्रीम बनाने के लिए। किसका उपयोग किया जाता है, सेंट्रीफ्यूगेशन का। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following forces is always attractive. चार आपको बल के नाम यहाँ पर दिए हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स स्थिर विद्युत बल, ग्रेविटेशनल फोर्स गुरुत्वाकर्षण बल, पेशीय फोर्स मस्कुलर बल और चुंबकीय बल मैग्नेटिक फोर्स। तो इसमें से आपको बताना है इसमें से कौन सा फोर्स है जो हमेशा अट्रैक्टिव है, हमेशा क्या करता है, चीज़ों को अपनी तरफ आकर्षित करता है। तो फ्रेंड्स आप सब जानते हैं कि हमारी अर्थ पे जो फोर्स लगता है, जो हर चीज़ को अपनी तरफ आकर्षित कर रहा है, वो है ग्रेविटेशनल फोर्स, गुरुत्वाकर्षण बल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसमें आपको एक पिक्चर दिया हुआ है परमानेंट टिश्यू का और आपसे एक कॉलम एक चार्ट बनाकर दिया है जिसको आपको कंप्लीट करना है। तो आप जानते हैं जो परमानेंट टिश्यू है उसको दो पार्ट्स में बांटा गया, दो भागों में बांटा गया, एक होते हैं सिंपल, एक होते हैं कॉम्प्लेक्स। तो ऊपर आपके क्या भरा हुआ है, सिंपल आपके भरा हुआ है चार्ट में, यहाँ पर एक बॉक्स खाली है जिसमें आपको क्या भरना है, कॉम्प्लेक्स टिश्यू। अब सिंपल को भी तीन पार्ट्स में बांटा हुआ है, जिसमें से एक यहाँ पर फिल है कॉलेनकाइमा, तो दो आएंगे यहाँ पे पेरेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा। यहाँ पे दो उसमें बांटा गया है कॉलेनकाइमा, पेरेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा। यहाँ पर कॉम्प्लेक्स को भी दो पार्ट्स में बांटा गया है, एक जाइलम यहाँ पे फिल्ड है, सेकंड वन हो जाएगा फाइलम। तो यहाँ पर आपको कौन कौन से ऑप्शन भरने हैं, parenchyma, complex, sclerenchyma and phylum. तो ये चारों आपको किस ऑप्शन में देखने को मिल रहे हैं, पेरेनकाइमा, कॉम्प्लेक्स, स्क्लेरेनकाइमा, फाइलम। तो यही क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो ये हमने 20 क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं प्रीवियस ईयर के। फ्रेंड्स लास्ट वीडियो में हमने एक क्वेश्चन देखा था, An electric bell is placed inside a bell jar which is closed airtight. If the bell is ringing and the air is slowly removed with the help of a vacuum pump. अगर एक विद्युत घंटी को हम एक बेल जाल के बेल जार के अंदर बंद कर दें, हवा बंद डब्बे में रख दें और धीरे-धीरे क्या करें, एक पाइप की सहायता से उधर की हवा बाहर करके पूरा निर्वात करते हैं, तो क्या असर पड़ेगा? इसका आंसर हमने देखा था हवा स्तंभ के कंपन की संख्या घटना। फ्रेंड्स इसको सॉरी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इसका क्वेश्चन आंसर चेंज कीजिएगा, इसका सही आंसर होगा amplitude of vibration of the air column decreases, हवा स्तंभ के कंपन का आयाम घटेगा। यदि एक घंटी बज रही है, यदि एक घंटी है जो इधर से उधर बजती हुई यहाँ पे वाइब्रेशन कर रही है, कंपन करती हुई, तो एम्पलीट्यूड आयाम क्या हो जाता है, जितना डिस्टेंस वो एक बार में आने जाने में कवर करती है वो उसका आयाम हो जाता है। तो ये आयाम की संख्या क्या होने लगेगी, धीरे धीरे घटने लगेगी। तो फ्रेंड्स ये इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स आपको कैसी लगी ये वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching, do like, share and subscribe.